हेलो दोस्तों, नमस्ते। मैं अपने चैनल पे आप सबका स्वागत करती हूँ। दोस्तों, हँसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, पॉजिटिव रहिए, पॉजिटिव सोचिए, पॉजिटिव रहेंगे, सफलता अवश्य मिलेगी। आप सब स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और लाइफ में आगे बढ़ते रहिए। अपना कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ाते जाइए, रिलैक्स हो जाइए, ओपन माइंड हो जाइए। और जो मैं इस वक्त वीडियो लेकर आई हूँ ये है रेश भविष्यवाणी। मैं यहाँ देखना चाहूँगी कि जिसने आपका दिल तोड़ा, आपको दर्द दिया, धोखा दिया और अकेलापन आपको उदासी देकर, आपको चीटिंग कर कर वो आपके लाइफ से चला गया। तो मैं यहाँ देखना चाहूँगी क्या उनको उनके कर्मों की सजा मिलेगी, उनको कर्मा मिलेगा। तो चलिए बिल्कुल पॉजिटिव हो जाइए। ये कलेक्टिव रीडिंग है और सारे साइन के लोग देख सकते हैं। देखिए क्या उनका हाल है, क्या कुछ चल रहा उनके लाइफ में, क्या उनकी सिचुएशन है। आपको तकलीफ देकर, धोखा देकर, अकेला छोड़कर क्या उनको सुकून मिल रहा है, चैन मिल रहा है? तो क्या आपको जस्टिस मिलेगा? तो चलिए बिल्कुल पॉजिटिव हो जाइए। ऑल साइन के लिए है, मेल फीमेल मैरिड अनमैरिड सबके लिए है। तो वीडियो को पॉजिटिव होकर सुनना है, ध्यान से सुनना है और जितना रेजोनेट करे उतना लेना है और बाकी को जाने देना है। बट आप लोग को बिल्कुल पॉजिटिव रहना है, सेल्फ लव करना है, सेल्फ हीलिंग करनी है, अपना कॉन्फिडेंस बढ़ाना है और अच्छे कर्म करने हैं। ठीक है, देखिए जो हम कर्म करते हैं, जो हम काम करते हैं वो कर्म है और कर्म ही कर्मा बनते हैं। ओके, जो हम काम करते हैं वही काम हमारा कर्मा बनता है डियर। इतना याद रखना, अच्छे हो या बुरे हो, हर काम उनको उनके हिसाब से फल मिलता है। तो यहाँ पे कर्मा मायने रखता है आपके काम पर, आपके नेचर पर, आपके स्वभाव पर। आपने किसके साथ अच्छा किया, किसके साथ बुरा किया, तो सबका लेखा जोखा ऊपर वाले के हाथ में है डियर। उसे कहते हैं कर्मा। और इसी थ्री दुनिया में देखिए, पिछले जन्म का तो अलग बात है, लेकिन कुछ ऐसे कर्मा होते हैं जो आप अपने ऊपर काम करते हो तो कहीं ना कहीं आने वाले टाइम में इस थ्री दुनिया में, थ्री जो दुनिया है उसमें आप उनको देख लेते हो जो आपके साथ उन्होंने किया है, मतलब कि उनके कर्मा आप इस धरती पर भी देखते हो। इसलिए आपको पॉजिटिव रहना है, अच्छे कर्म करना है, क्योंकि जो आप कर्म करते हो उसी के अनुसार आपको फल भी मिलता है, अच्छे हो बुरे हो। इसलिए कम काम जो है वो आपका कर्मा है। तो आप पॉजिटिव रहे। जिसने आपका दिल तोड़ा है, दिल दुखाया, अकेला छोड़ा है, सुकून छीना है, आपकी खुशियाँ छीनी है, चलिए उनकी भी जानकारी लेते हैं कि उनका क्या हाल है। कांटेक्ट में हो, नो कांटेक्ट में हो, ठीक है। चलिए बिल्कुल पॉजिटिव हो जाइए और सोचिए और बिल्कुल रिलैक्स हो जाइए।
और किसी के दुख पर हंसना भी नहीं है। बस आपको यूनिवर्स से कहना है कि मैंने अच्छे कर्म किए हैं, मुझे जस्टिस चाहिए और मुझे जस्टिस मिल रहा है और मुझे जस्टिस मिल गया। आपको इस तरह से बातें करनी है, ठीक है? उनके रोने से, हंसने से आपको कोई फर्क नहीं पड़ना चाहिए, नहीं तो आपका भी कर्मा जुटता है डियर, ठीक है? कर्म को समझना बहुत बड़ी बात है, ठीक है? चलिए आपकी भी एनर्जी मैं देख लूँगी। एंजल्स गाइड करे, डिवाइन गाइड करे, ऑल आर्केंजल्स गाइड करे, दिव्य शक्ति गाइड करे, ऑल आर्केंजल्स गाइड करे, अर्थ मदर गाइड करे, राधा रानी, कृष्ण गोविंद राधा रानी, राधे रानी, जय शिव शक्ति, जय शिव शक्ति, जय शिव शक्ति, जय शिव शक्ति। चलिए यहाँ पे ओम बनाती हूँ। ओम से क्या होगा? ओम चैंटिंग से पीस और शांति, यानी कि आपके अच्छे कर्म जुटते हैं। ओम, ओम का उच्चारण, ओम चैंटिंग करने से क्या होता है? पीस, शांति और सुकून, जहाँ आपके माइंड को, बॉडी को, सोल को बहुत पॉजिटिव एनर्जी देती है, जहाँ आपके अंदर हीलिंग आती है और आप लोगों को भी माफ करते हो, क्योंकि आप अंदर से इतने खुश हो जाते हो तो आप सबको माफ करने लगते हो, ठीक है। तो ओम चैंटिंग करने से आपका third eye chakra, crown chakra open होता है, ठीक है। अब स्वास्तिक बनाती हूँ। स्वास्तिक से क्या होता है? सुख, शांति, समृद्धि आती है हमारे लाइफ से, हमारी फैमिली से, हमारे घर से निगेटिविटी let go होती है और हमारे लाइफ में चारों दिशाओं से खुशियाँ, अबंडेंस आता है। तो आपको डियर स्वास्तिक बनाना चाहिए, मेन डोर पे बनाइए, टेंपल में, अपने घर के टेंपल में बनाइए, ठीक है। और चलिए यहाँ पे मैंने बता दिया। अब मैं देखती हूँ जो आपका सुकून चैन छीना है, रातों की नींद छीनी है, तकलीफ दर्द दिया, अकेला छोड़ा है, सुकून छोड़ा, चलिए सुकून उनके लाइफ में कितने सुकून हैं। एंजल्स गाइड करें, एंजल्स गाइड करें। मेरे व्यूअर्स के पार्टनर, चाहे उसके उनके हस्बैंड हो, वाइफ हो, क्रश हो, एक्स हो, कोई हो, क्या कुछ चल रहा है उनके लाइफ में, क्या कुछ चल रहा है उनके दिल और दिमाग में, क्या कुछ चल रहा है उनके कर्मा, क्या उन्होंने किया है और क्या कर्मा उनके साथ उनको मिल रहा है। बिल्कुल पॉजिटिव हो जाइए, हंड्रेड परसेंट मिल रहा है डियर। हम्म देखिए पहले ही जो मुझे एनर्जी दिख रही है ना डियर, इस पर्सन ने बहुत ज्यादा आपको हर्ट किया है, ठीक है। इस पर्सन ने आपको बहुत ज्यादा हर्ट किया है, ये तो मुझे दिख रहा है। लेकिन ये दर्द जो आपको इन्होंने धोखा और दर्द दिया है, इनका हाल तो देखिए, शायद आपसे एक्सप्रेस नहीं कर पा रहे या फिर आपसे कम्युनिकेट भी ये पर्सन नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है। ये पर्सन आपसे कम्युनिकेट भी नहीं कर पा रहे हैं।
देखिए डियर, मुझे जो शुरू में ही दिख रहा है ना बहुत लोग का इस वक्त मैं देख रही हूँ डिवाइनिंग टाइमिंग बहुत करीब है जस्टिस मिलने को, सुकून मिलने को, शांति मिलने को। और जो आप मैनिफेस्ट कर रहे थे कि मुझे जस्टिस चाहिए, जस्टिस ये नहीं होता कि वो आपसे मैरिज कर लेते हैं, आपको कमिटमेंट देते हैं, इस तरह से जस्टिस नहीं होता है डियर। जस्टिस जिस तरह आपको उन्होंने दर्द, पेन, सेपरेशन दिया, आपको दर्द दिया, इस तरह से आपकी तकलीफ उन्होंने दी है कि जस्टिस उनको वही कहता है कि जैसा तूने बीज बोया है वैसा ही तेरे लाइफ में कोई बीज बोने वाला आएगा, जो कि आपको तकलीफ दी तो उनके लाइफ में भी तकलीफ किसी ने दी है, ठीक है। तो देखिए इनको मुझे लग रहा है ना हार्ट ब्रोकन की एनर्जी बहुत स्ट्रांग है, ठीक है। इस वक्त हार्ट ब्रोकन मुझे इस पर्सन के अंदर में जो दर्द पेन दिख रहा है डियर, ये शायद ये शायद किसी से एक्सप्रेस कर रहे हो, इनको कोई रिस्पेक्ट नहीं कर रहा है डियर। लेकिन लेकिन इस पर्सन के अंदर अपनी इमेज की तो अभी भी है डियर, ऐसा नहीं है बनाकर रखते हैं, लेकिन अंदर से ये पर्सन, ये मेल हो फीमेल हो, अंदर से ये बिल्कुल खोखला हो चुके हैं। इनकी रिस्पेक्ट दिन पर दिन घटती जा रही है, चाहे इनकी ऑफिस हो, चाहे फैमिली मेंबर हो या फ्रेंड सर्किल हो, कोई भी हो, इनकी रिस्पेक्ट कोई नहीं कर रहा। ये भी उसी सिचुएशन में है जहां इन्होंने आपको छोड़ा था, लेकिन इस पर्सन के लाइफ में सक्सेस नहीं है डियर, किसी तरह से सक्सेस मैं नहीं देख पा रही हूं। झगड़ा होना, इन पर कोई विश्वास नहीं कर रहा है, इनको भी लोग कोई धोखेबाजी कह रहा है, ठीक है। बहुत तरह की इनके लाइफ में ऐसे सिचुएशन आ रहे हैं जहां ये किसी से शेयर नहीं कर रहे हैं, लेकिन लेकिन इस पर्सन के अंदर जो पेन है, हार्ट ब्रेकन की एनर्जी है, इनको लग रहा है ना डियर कि आप मिलो और आपको गले पकड़कर ये रोए, ठीक है। लेकिन ये नहीं करेंगे, ये बिल्कुल अभी नहीं करेंगे, क्योंकि इनके अंदर गिल्ट है, रिग्रेट है कि उन्होंने तो गलती की है, इनको एहसास भी है, लेकिन इनको लगता है ना डियर कि चारों तरफ से मैं बंद हो जाऊं अंधेरे कमरे में और चिल्ला चिल्ला कर खुद से बोलूं और रोऊं। और होता है ना डियर कि हाथ जैसे गुस्सा आया तो किसी पर ऐसे करके पुश करना, उस तरह की एनर्जी इस पर्सन के अंदर है। क्या करूं? इनकी दोस्ती भी, दोस्ती अब नहीं रही, अब दोस्ती भी धीरे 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 डियर इनकी दुश्मनी में बदल रहा है और इनको ये धीरे धीरे महसूस भी हो रहा है कि ऐसा क्यों हो रहा है इनके साथ, ठीक है। कुछ लोग को कर्मा मिल रहा है डियर, ठीक है। शायद मेरे व्यूवर्स आपको पता भी हो, अगर आपको पता नहीं है तो मैं यहां बोल दूं कुछ लोगों को कर्मा मिल रहा है और कुछ लोगों की अभी न्यू स्टार्ट हुई है डियर, अभी कुछ लोग की न्यू स्टार्ट हुई है, अपने कर्मों की सजा में वो एंट्री कर चुके हैं और कुछ लोग कर्मों की सजा भुगत रहे हैं, ठीक है।
बहुत ज़्यादा परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है इस पर्सन को। बहुत ज़्यादा एहसास दिलाया जा रहा है उन्हें कि तूने किसको दर्द दिया, किसको तकलीफ़ दिया, किसको तूने रुलाया। जो तुम्हें इतना प्यार करना, सपोर्ट करना, हर खुशी में, हर दुख में आपका उन्होंने सपोर्ट किया, उसने ही आपका दिल तोड़ा। ये इनको सजा दी जा रही है। इनको एहसास दिलाया जा रहा है कि किसने तुझे इतना प्यार किया, सपोर्ट किया और तूने ही उसका दिल तोड़ा। लेकिन ये पर्सन के अंदर जो दर्द है, पीड़ा है, लेकिन ये शो नहीं कर रहे हैं, ये सिर्फ़ अकेले रह गए। डियर, यहाँ पे इस पर्सन को सपोर्ट भी करने वाला कोई नहीं है। कुछ फ्रेंड सर्किल भी है इनके लाइफ से जो है ना, भले ही ये दिखावा करते हो, आपको लग रहा है कि ये दिखावा करे नहीं तो ये खुश है, नहीं, ये जानबूझकर ये शो और दिखावा करता है या करती है कि मैं अपने लाइफ में हर पल हर समय सेलिब्रेट करता हूँ, इंजॉय करता हूँ, घूमता हूँ या घूमती हूँ। ऐसा बिल्कुल नहीं है डियर। ये मतलब कहा ना, मुखौटा लगाकर घूमने वाले हैं, आप भी इनको नहीं पहचान पाए तो ये तो इनका दिखावा ही है, पॉलिटिक्स खेलना इनका तो काम ही है। अभी भी वही एनर्जी में है, लेकिन अब ये दर बदर की ठोकरें खा रहे हैं। और कुछ लोग मेरे व्यूवर्स, अब आपके लाइफ में जो आपका जिसने दिल तोड़ा है, अब वो उसी ट्रैक पे अब जा रहे हैं, ठीक है। लेकिन दोस्ती इनकी जितनी थी, अब धीरे धीरे उनकी एंडिंग हो रही है और वो दोस्ती दुश्मनी में भी बदल रही है। इनकी बुराई, इनकी चुगलियाँ, अगर ये ऑफिस में काम करते हैं तो ये फ्लर्टिंग नेचर के हैं, चाहे मेल हो फीमेल हो, इनकी भी बुराइयाँ हो रही है कि ये इंसान अच्छा नहीं है, इसे निकाल देना चाहिए। कुल पॉलिटिक्स ऑफिस में भी चल रहा है डियर। इनके खिलाफ ये मेल भी हैं और फीमेल भी हैं। सोशल मीडिया पे भी एक्टिव रहते हैं, सोशल मीडिया पे भी काफी इन्होंने फ्लर्टिंग किया है। लेकिन मुझे जो यहाँ दिख रहा है कि इस पर्सन को ऐसा महसूस हो रहा है कि हर तरफ से मुझे क्यों लोग तोड़ रहे हैं, क्यों मैं टूट रहा हूं, क्यों मैं इतना हार रहा हूं। कहीं ना कहीं इनको ये अंदर से रिग्रेट फील हो रहा है और ये सोच रहे हैं कि आपकी हाय लग चुकी है, ठीक है, ये इन्हें महसूस हो रहा है। लेकिन ये कहीं ना कहीं उस जॉय को, उस एनर्जी को ये तरस रहे हैं। आपके साथ फिर से वो न्यू बिगनिंग चाहते हैं, बट इनकी हिम्मत नहीं हो पा रही है क्योंकि आपको इन्होंने बहुत दिल दुखाया है, आपने गिर गिराया है, उनके पैर पकड़े हैं, उनसे माफी मांगी है, लेकिन इस पर्सन ने आपको एक नहीं सुना, आपको डिनाई किया, आपकी फीलिंग्स के खेला, मतलब आपको सिर्फ मिसजज किया और यूज किया, ठीक है।
इस पर्सन ने आपको पूरी तरह नींबू की तरह निचोड़ कर उसके ऊपर के जो कवर होते हैं ना, उनको फेंक दिया है। लेकिन ये नहीं पता कि इस नींबू के छिलके में कितनी ताकत है। ये नींबू के छिलके जो होते हैं ना, उसको सुखाकर और उसे रख दो जार में और उसे जला कर देखो, सारी निगेटिविटी let go हो जाती है और पॉजिटिविटी आती है। तो जिस तरह आपको ये निचोड़े हैं तो यही नींबू का छिलका जो लेमन होते हैं ना, उनके छिलके कितने काम आते हैं, जो निगेटिविटी को let go करते हैं और हमारे घर में पॉजिटिविटी लाते हैं। तो आप उसी की तरह हो जहाँ आप एक खुद एक पॉजिटिव एनर्जी में हो, ठीक है। लेकिन ये पर्सन देखो अभी भी टूट रहे हैं, हार रहे हैं, लेकिन माफी की तरफ अभी नहीं बढ़ रहे हैं, बहुत स्लोली हैं डियर। और देखिए इस वक्त ये पर्सन बहुत इनोसेंट की एनर्जी में है, अभी इनको कुछ भी समझ में नहीं आ रहा। ये एहसास उन्हें दिलाया जा रहा है और उन्हें एहसास दिल मिलना भी चाहिए डियर, ठीक है। आपके साथ इन्होंने छल किया है, आपको धोखे दिए हैं, आपकी फीलिंग से इन्होंने खेला है, तो इन्होंने आपको जितना छल कपट से आपको यूज किया है, आपकी फीलिंग से खेला है, तो अब उनको हाय तो लगनी थी और ये अनुभव भी हो रहा है। ऊपर वाला के घर में देर है अंधेर, सॉरी देर है अंधेर नहीं है डियर, ठीक है। आपके लाइफ में भी उजाला आ रहे हैं डियर, ठीक है। अब आपके भी लाइफ में लाइट आ रहा है, ऊपर वाला का हाथ आपके साथ है। उन्होंने ऐसी गलतियां की है तो सजा तो मिलनी ही है। अब खुशी जॉय को ये ढूंढ रहे हैं, दर बदर के ठोकर खा रहे हैं, मेंटली, फिजिकली और फाइनेंशियली भी आपने बहुत सपोर्ट किया है, फाइनेंशियली भी इनको सपोर्ट किया है। लेकिन देखिएगा डियर, अभी जिनकी एंट्री हो चुकी है, आपका दिल दुखाया है, कुछ लोग को तो अब स्टार्ट हो गया डियर, कुछ लोग का अब न्यू बिगनिंग इसमें हो गया है, बुरे कर्मों की सजा, लेकिन अब यहाँ न्यू बिगनिंग उनकी हुई है। अब धीरे धीरे देखिए इनके लाइफ में क्या कुछ होता है। और कुछ लोग का कर्मा मिल रहा है, हेल्थ इशू, डिप्रेशन, दर बदर के ठोकर खाना, फैमिली इशू, अगर उनकी मैरिज लाइफ है तो वो टूटना, लॉस ही लॉस, हेल्थ इशू, कोई इनको नहीं समझ आया, इनकी फीलिंग्स की कदर नहीं हो रही है। तो कुछ लोग को अभी कर्मा मिल रहा है और कुछ लोग अभी न्यू एंट्री कर चुके हैं। अब आने वाले टाइम में आप देखोगे कि इनके साथ यही चीज रिपीट होने वाली है। बहुत मतलब होता है ना, बहुत दर्द, बहुत पेन, बहुत पेन होता है जब दिल टूटता है। तो ये एहसास उन्हें भी तो होना चाहिए कि दर्द क्या है, धोखा क्या है, सुकून किसी का छीनना। कोई इसमें से मुझे लग रहा आप या आपके पार्टनर कोई रिच फैमिली से बिलोंग करते हो या फिर दोनों ही हो सकते हो। दोनों ये भी है डियर कि दोनों की इमेज अच्छी भी हो सकती है। यहाँ कुछ लोग ऐसे भी हैं, ठीक है, अच्छी जॉब, अच्छा करियर भी है कुछ लोग की, अच्छी बिजनेस भी है, लेकिन लॉस तो लॉस हो रहा है ना।
जब आ, आ, मतलब आपकी ज़रूरत थी, आपसे ज़रूरत थी, तो आपके बार बार आपके लाइफ में एंट्री करते थे ये, ठीक है। लेकिन ये किसी और के वजह से आपको दिल तोड़ा, आपसे नाता तोड़ा, ये किसी और के साथ गए, तो वो क्या कर रहा है, वो क्या कर रही है? जो आपके साथ इन्होंने किया वही इनके साथ वो लोग कर रहे हैं जिनके लिए आपको छोड़ा। तो ये तो होना ही था। ये है कर्मा। आपका विश्वास टूटा है, आपको सुकून इन्होंने छीना है, रातों की नींद चुराई है, आप रात भर करवटे बदले हो, रात भर स्पाई किए हो, खाना नहीं पीना नहीं, कई दिन आप भूखे रहे हो, कितने परेशानियाँ, tension, depression, anxiety, migraine, health issue, breathing problem, ऐसी एनर्जियाँ आपके साथ हुई है। और मुझे लग रहा है मेरे व्यूअर्स अभी भी कुछ व्यूअर्स के साथ ऐसा हो रहा है, इसलिए मैं बोल रही हूँ कि कुछ लोग के साथ अगर ऐसा भी हो रहा है तो अब आने वाले टाइम में आप देखोगे जो इस वक्त अपने कर्मों की सजा भोग रहे हैं, अब नए वाले जो न्यू बिगनिंग में है, अब उनकी स्टार्ट हो चुकी है कर्मा, ठीक है। इसलिए आप टेंशन मत लीजिए और उनको माफ कीजिए। ये अभी भी थोड़ा इनोसेंट है। अगर आपके ये डिवाइन मैस्कुलाइन है, आपके सोलमेट है, आपके ट्विन है, तो ये वक्त लगाएँगे डियर, क्योंकि इस वक्त वो इनमेच्योर की एनर्जी देख रही हूँ, बहुत इनोसेंट वाली है। अभी ये पूरी तरह एक्शन नहीं ले पा रहे हैं। ये अभी सोचेंगे, समझेंगे, खुद पर काम करेंगे और फिर आपको एक्सेप्ट करेंगे, क्योंकि ये आने वाले टाइम में वक्त लगेगा डियर, ईयर्स भी लग सकते हैं, मंथ भी लग सकते हैं, लेकिन ये रीयूनियन होती है। बट जब तक डिवाइन उनको पूरी तरह सिखा ना दे कि तुमने क्या किया, पिछले जन्म में क्या किया, इस जन्म में फिर मैंने तुझे मिलाया, फिर तू वही कर रहा है या कर रही है, तो तेरे को सजा फिर से भोगना पड़ेगा। तो उनको अपने कर्मों की सजा भोगने दीजिए, क्योंकि जब जब डिवाइन पावर आपके साथ होते हैं तो आपको जस्टिस देते हैं, बस आपको उस राह पे चलने की जरूरत होती है, ठीक है। आपका विश्वास टूटा है, मैं समझ पा रही हूं, आप टूट रहे हो, लेकिन फिर भी मैं यहां कहना चाहूँगी कि आपको हार नहीं माननी है। काफी हैवी एनर्जी मुझे इस वक्त फील हो रही है आपके पर्सन की, काफी हैवी एनर्जी फील हो रही है, जैसे लग रहा है पूरी तरह इनको किसी ने तोड़ दिया है। इनको चिल्लाना, रोना, अकेले में रहना, इनको कुछ भी अच्छा नहीं लग रहा, बस अपने किए हुए कर्मों की सजा इनको मिल रही है। और उस वक्त को याद करें कि मैंने कौन ऐसा काम कर दिया कि आज मुझे इतनी दुख तकलीफ झेलनी पड़ रही है।
कर्म किए जा, फल की चिंता मत कर। रिज़ल्ट आज नहीं तो कल मिलेगा। कर्म करना है, सही दिशा जाना है, सक्सेस आपको मिलना है, अपना कर्म करना है, ठीक है? जहाँ आप अपने सक्सेस की ओर बढ़ेंगे, देखोगे ये पर्सन आपकी तरफ़ माफ़ी भी मांगने आएँगे। इसलिए कह रही हूँ, कर्म किए जा, फल की चिंता मत कर। मन ही मन में ये पर्सन बहुत ज़्यादा कोस रहे हैं डियर। इनकी किसी से नहीं बन रही है। ये खुद को भी हट करे जिस तरह आपको इन्होंने हट किया, दर्द पेन दिया है। रातों की नींद इनकी भी गायब है। करबटे बदलते हैं और इनको कोई सपोर्ट करने वाला नहीं कि किसको अपनी दिल की फीलिंग्स, अपना दिल का दर्द बयां करूँ। ना फ्रेंड है, ना फैमिली मेंबर्स है, ना इनके क्लोज जितने थे सब डिस्टेंस मेंटेन कर रहे हैं। सिर्फ़ आज उनको एहसास हो रहा है डियर कि एक आप ही थे सपोर्ट सिस्टम जो इनको हर वक्त आपने सपोर्ट किया, मेंटली, फिजिकली, फाइनेंशियली, दुख दर्द परेशानियों से आपने निकाला है। उस एहसास को आज ये जी रहे हैं। ये किसी से कब कहां ये फाइट भी कर ले रहे हैं डियर। ये पर्सन कब कहां किसी से फाइट भी कर रहे हैं। आपको पूरी तरह इसने निचोड़ा है। अभी ये सौरों की एनर्जी में है, समझ गए? हार्ट ब्रोकन मतलब होता है एकदम दिल टूट जाना, हार्ट ब्रोकन की एनर्जी में है। अभी इनको कुछ समझ में नहीं आ रहा है। कर्मा, ये हैवी एनर्जी मुझे यहाँ दिख रही है। मेरे मेरे व्यूअर्स को, बहुत व्यूअर्स का ऐसा भी लग रहा है कि मेरे बहुत व्यूअर्स आपका साइकिल कंप्लीट हुआ है और इनको कर्मों की सजा मिल रही है और आपको जानकारी भी है। मेरे कुछ व्यूअर्स अभी अभी सेपरेशन, डिप्रेशन, टेंशन में हो, जो आपके पर्सन अभी भी आपका दिल दुखा रहे हैं, अब इनकी साइकिल स्टार्ट हो चुकी है, ठीक है। कुछ समय के बाद आपको सुनने को मिलेगा। अगर इन्होंने मैरिज कर ली है या मैरिज फिक्स हो गई है या फिर आपसे डिस्टेंस मेंटेन कर ली है या फिर आपके अलावा किस, किसी और को इन्होंने अपने लाइफ में एक्सेप्ट किया है, ये किसी और के साथ रह रहे हैं, तो अब देखिए आने वाले टाइम में कुछ समय के बाद आपको सुनने को मिलेगा। अगर इनकी मैरिज हो गई या फिर मैरिज होने वाली है, मैं यहां कहना चाहूंगी कोई फायदा नहीं है इस वक्त आपको अपने ऊपर फोकस करने की जरूरत, क्योंकि यह कर्मा है, ठीक है। कर्मा, आपने जहां अपने ऊपर फोकस किया, आने वाले टाइम में ये साइकिल उनके साथ भी रिपीट होने वाली है डियर। साइन बता देती हूँ जो मुझे बहुत स्ट्रॉन्ग साइन दिख रहे हैं डियर। एरिस मेष, पाइसेस मीन, कैप्रिकॉन मकर, लिब्रा तुला, टॉरस वृषभ, वर्गो कन्या, सैजिटेरियस यानी धनु, लियो यानी सिंह, स्कॉर्पियो यानी वृश्चिक। ये साइन मुझे बहुत स्ट्रांग दिख रहे हैं डियर।
इसलिए आपको टेंशन नहीं लेना है, इनकी परेशानियाँ, इनकी दुश्मनी बढ़ रही है, हर जगह किसी ना किसी से फाइटिंग हो रही है, लेकिन ये कसम कसम है कि मैंने क्या गलती कर दिया। लेकिन यही एहसास जब अकेले में होते हैं तो इनको रोना भी आ रहा है कि क्या करूँ मैं। आज दोस्त भी अच्छे नहीं इनके हैं, जो थे वो भी इनसे इनसे दूर दुनिया बना रहे हैं, वो भी दुश्मनी निभा रहे हैं। अच्छे रिश्ते, अच्छी फैमिली भी इनके टूट रहे हैं, इनके भावनाओं की कद्र नहीं हो रही क्योंकि इन्होंने आपकी भावनाओं की कदर नहीं की। ऊपर वाला कभी माफ नहीं करता है, ये जान जाइए, ऊपर वाला कभी माफ नहीं करता ऐसे इंसान को जो दूसरे इंसान को निचोड़ कर, बर्बाद कर कर अपनी लाइफ में खुशियाँ लाइट लाता है या लाती है। टाइम लगता है डियर, लेकिन हंड्रेड परसेंट जस्टिस मिलता है और आपको भी जस्टिस मिलेगा बहुत जल्द। मेरे व्यूवर्स, आप लोग जस्टिस के करीब हो और कुछ भी बस थोड़ा सा आपके लिए वक्त है, क्योंकि मुझे लग रहा है अभी अभी कुछ समय पहले आपको इस पर्सन ने धोखा और चीट दिया है, तो अब उनकी साइकिल स्टार्ट हो गई है कर्मों की, ठीक है। इस वक्त आप अपने लाइफ में आगे बढ़े, चिंता आपको नहीं करनी है, ठीक है, आपको बिल्कुल चिंता नहीं करनी है। कुछ लोग की तो हो चुकी है, आप देख रहे होंगे मेरे व्यूवर्स, रोने का दिल कर रहा है, किसी का कंधा भी नहीं है डियर, किसी का कंधा भी नहीं है आपके पर्सन को रोने को। और अभी अभी जिस पर्सन ने आपको धोखा दिया है, आने वाले आप देखो टाइम में, ज्यादा नहीं, मुझे लग रहा है one two three, three months, three months, three months में आप उनका असर देखोगे। जो इस वक्त आपको चीट, धोखा और ब्रेकअप किया है और आपको छोड़कर किसी और के साथ ये गए हैं, तो आप देखना थ्री मंथ्स में आप उनकी एनर्जी को देखोगे कि क्या कुछ चला उनके लाइफ में। ये मुझे साइन दिख रहे हैं वी सी यू, ये लेटर्स मुझे दिख रहा है डियर, लेकिन व्हील ऑफ फॉर्चून की एनर्जी आई है। मेरे व्यूवर्स, आपका एक साइकिल एंड हो गया, अब एक न्यू बिगिनिंग होने जा रहा है, ठीक है। और ये चेंजेस आपके अच्छे के लिए आ रहा है, बस आप लोग को पॉजिटिव रहना है। यहाँ व्हील ऑफ फॉर्चून की एनर्जी आ चुकी है, कुछ कर्मा आप लोग का रिलीज हो रहा है, लेकिन जहाँ मेरे व्यूअर्स अभी भी आप सेपरेशन डिप्रेशन में हो तो एक साइकिल आपकी स्टार्ट होने वाली है, जो कि आने वाले अब समय में आपको भी न्याय और जस्टिस मिलेगा, सुकून मिलेगा। लेकिन मैं यहाँ बोलना चाहूँगी कि अगर ये आपके सोलमेट हैं तो मैं ऐसा कभी नहीं बोलूँगी कि आप उनको कभी भी अशब्द बोलो, गालियां दो, खुश हो कि इनके लाइफ में ऐसा और ये मत करना, क्योंकि आपके स्वभाव, आपके विचार बहुत ही अच्छे हैं, लेकिन आपको माफ करना होगा, ठीक है। माफ करोगे और देखोगे कि उनके लाइफ में क्या कुछ बदल रहा है, क्योंकि आपने तो माफ कर दिया, लेकिन उन्होंने आपके साथ क्या किया। एज मैं बता रही हूँ डियर, ठीक है। एज मुझे जो दिख रहे हैं यहाँ पे बहुत स्ट्रांग मुझे 28, 29 दिख रहे हैं, 30 दिख रहे हैं, आप या आपके पर्सन का हो सकता है। 34 है, 35, Thirty eight, thirty nine, forty है, फोर्टी थ्री है, फोर्टी फाइव या इस बीच में हो सकता है डियर। Forty nine, forty eight भी है, fifty, fifty three, fifty five, fifty six, fifty eight. कुछ लोग लिए हो सकता है एज गैप की वजह से सिक्सटी भी हो सकता है डियर, आप या आपके पार्टनर का, ठीक है। यहाँ रेड कलर मुझे बहुत आ रहा है, रेड कलर किसी को बहुत पसंद है, आप या आपके पर्सन को, या फिर आप दोनों एक दूसरे को पसंद करते हो रेड कलर में, ठीक है। रेड कलर यहाँ बहुत इंपॉर्टेंट मैं देख पा रही हूँ, रेड और ब्लू, ब्लू और रेड, ये बहुत मुझे लग रहा है मेरे व्यूवर्स आपको या आपके पर्सन को बहुत पसंद है, बहुत स्ट्रांग मैं देख पा रही हूँ, ब्लू एंड रेड। देखिए आपकी नेचर बहुत अच्छा है डियर, आप मेल हो फीमेल हो, आपके नेचर बहुत ही अच्छे, आप चाहते हो हंड्रेड परसेंट उनको खुशी में खुशी देने का, आपने सपोर्ट भी किया है, हर वक्त आपको उन्होंने कहीं ना कहीं इग्नोर तो किया है डियर, लेकिन मुझे लगता है आप उनको बहुत इज्जत करते हो, उनकी भावनाओं की आप कदर करते हो, आपने बहुत कॉम्प्रोमाइज किया है, ठीक है, आपने समझौता किया है, लेकिन आपकी भावनाओं की कदर इन्होंने नहीं की, ठीक है। आपका नेचर इतना अच्छा है, आप समझते हो, उनको जानते हो, उनकी फीलिंग्स की कदर करते हो, लोगों की फीलिंग्स की कदर करते हो, उनकी फैमिली की फीलिंग्स की कदर करते हो, रिस्पेक्ट करते हो। ये पर्सन इस वक्त ये सोच रहे हैं, लेकिन ये चीज कहीं ना कहीं अब इनको ऐसा एहसास हो रहा है कि हाँ आप उनके लिए कितने खास रहे हो, ठीक है। आपके लाइफ में और परिवार के बीच में थोड़ा और परेशानियां भी मैं देख पा रही हूँ, कुछ आपके लाइफ में भी प्रॉब्लम्स है डियर, ठीक है। हो सकता है आपके ऊपर बर्डन और रिस्पॉन्सिबिलिटी हो, भाई बहनों का हो, बच्चे का हो, पेरेंट्स का हो, या फिर हो सकता है आपके पार्टनर के माता पिता का हो, ठीक है। थोड़ा सा मैं बोलूंगी मेरे व्यूअर्स, आप अपने लिए भी थोड़ा समय निकालें, ठीक है। आपकी भावनाओं की मैं रिस्पेक्ट करती हूँ, मेरे साथ साथ यूनिवर्स भी करते हैं, तभी तो आपको ये रिजल्ट दे रहे हैं। डाउन टू अर्थ हूं मेरे व्यूअर्स, कर्म पर आपको विश्वास है और जिन लोगों को कर्म पर नहीं विश्वास है, आपका अब विश्वास कर्म पर बढ़ने वाला है, ठीक है। कुछ लोग को जस्टिस मिलता हुआ नजर आ रहा है, बहुत करीब हो। कुछ लोग को थोड़ा वक्त लगेगा डियर, क्योंकि अभी भी मैं देख रही हूँ मेरे बहुत व्यूअर दर्द पेन सेपरेशन में है, आपके साथ गलत हुआ है तो आपको डिसीजन लेने में थोड़ा वक्त लग रहा है, इसलिए थोड़ा सा इन्हें भी वक्त लगेगा इनके कर्मों की सजा देने में। लेकिन थ्री मंथ में आप उनको भी देखोगे कि इनके लाइफ में क्या कुछ चेंजेस आ रहे हैं, आप सुनोगे और ये आपको कॉल मैसेज करके आपसे खुद ये बयां करेंगे। या फिर थर्ड पार्टी इशू को इन्होंने चुना है, या इन्होंने मैरिज कर ली है, या इन्होंने कहीं कमिटमेंट कर ली है और बिल्कुल आपसे नाता तोड़ दिया है, तो वक्त आ रहा है, आप थ्री मंथ में बोलो, थ्री मंथ, उसके बाद आप देखोगे वो खुद आपको ये सुनाएंगे कि क्या हो रहा है इनके साथ, ये खुद आपको मिलने को कहेंगे। तो थोड़ा सा पेशेंस और धैर्य रखिए, कर्मों की सजा सबको मिलती है।
लेकिन आपको माफ करना, इस वक्त ये पर्सन इमेच्योर एनर्जी में है, ठीक है। सबको अपने कर्मों की सजा मिलती है, सबक मिल रहा है, बहुत बड़ी बात है। जिनको इस वक्त सबक नहीं मिल रहा है, आने वाले टाइम में ये खुद आपको कॉल मैसेज कर कर अपनी दिल की बात शेयर करेंगे, क्योंकि आपको उन्होंने हट किया और उनको सजा क्या मिली, ठीक है। हार्ट ब्रोकन, सौरों की एनर्जी, पेन, दर्द अब इनके साथ भी रिपीट होगा। कुछ लोगों के साथ तो हो रहा है डियर, ठीक है, लेकिन बहुत जल्द मेरे व्यूअर्स आपको जस्टिस मिल सकता है, ठीक है। जस्टिस किस तरह से, ये नहीं जस्टिस डियर कि आपको कमिटमेंट मैरिज दे रहे हैं, आपको सुकून और शांति मिलेगा और जो आपके सामने हो रहा है या फिर आने वाला है उससे आपको मतलब ऐसा फील होगा कि हाँ मेरे साथ जो हुआ सामने रिजल्ट आ गया, ठीक है। इस वक्त लेकिन आपको इस तरह किसी के लिए बुरा नहीं सोचना है, ठीक है, बिल्कुल पॉजिटिव रहना है। आप मैच्योर पर्सन हो, थोड़ा सा ध्यान दीजिए और उनको माफ कीजिए। आपका विश्वास टूटा है तो रास्ता यूनिवर्स आपको दिखा रहे हैं। आपका देखिए कुछ व्यूअर्स का आपका नया रास्ता खुल रहा है डियर, ठीक है। मेरे व्यूअर्स आपका नया रास्ता खुल रहा है तो उस रास्ते पे जा सकते हो आप। अब रास्ता कैसा है ये आप देखो, ठीक है, कौन से रास्ते पे जा रहे हो, लेकिन रुक जाना नहीं तू कहीं हार के, ठीक है। जिंदगी हर कदम एक नई जंग है, जीत जाएंगे हम, तू अगर संग है। यूनिवर्स को बोलिए तू अगर संग है, ठीक है। तो चलिए क्या सजा मिलेगी आने वाले वक्त में आप देख लोगे। कुछ लोग को तो सजा मिल रही है और आपको पता भी चल रहा है डियर। तो ये वीडियो आपसे कितना रेजोनेट कर रहा है आप जरूर लिखें, ठीक है, और बिल्कुल पॉजिटिव रहें, माफ करना सीखिए और लाइफ में आगे बढ़िए। कुछ नए रास्ते आपके तरफ खुल रहे हैं, न्यू डायरेक्शन में देख पा रही हूँ, न्यू विजन देख पा रही हूँ। तो प्लीज मैं यही बोलना चाहूंगी मेरे व्यूअर्स, लाइफ में आप आगे बढ़ें, ठीक है। तो चलिए ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब कर दे, बेल आइकन जरूर दबाएं dear. God bless you, thank you.